Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. This is Kapil Goyal, your educator and mentor for PG physics. तो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं लो मार्क्स स्टूडेंट्स के लिए जिनके CUET PG में लो मार्क्स आए हैं, जिनका अभी तक कहीं भी एडमिशन नहीं हुआ है, और स्पेशली जो नॉर्थ इंडिया के स्टूडेंट्स हैं, नॉर्थ इंडिया में भी खासकर जम्मू रीजन के स्टूडेंट्स हैं, पंजाब के हैं, हिमाचल के हैं, इस रीजन के स्टूडेंट्स हैं या नॉर्थ इंडिया में कहीं भी रहते हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है और उनमें भी स्पेशली लो मार्क्स वालों के लिए। मैं आपको ये ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जम्मू यूनिवर्सिटी जो है उसके फॉर्म्स एप्लीकेशंस स्टार्ट हैं और जिसकी लास्ट डेट है फिल करने की 7th of September without late fees, with late fees के साथ 9 ऑफ सितंबर। आज 5 सितंबर है, तो अगर आपको जम्मू यूनिवर्सिटी का फॉर्म भरना है तो उसकी लास्ट डेट 7 सितंबर तक है विदाउट लेट फीस, और विद लेट फीस वो 9 सितंबर तक आप फिल कर सकते हैं। इसी तरह से जम्मू की एक और university cluster university of Jammu, cluster university of Jammu, उसके भी एप्लीकेशन फॉर्म्स स्टार्ट हैं। आप लोगों के यदि लो मार्क्स है, लो मार्क्स से मेरा मतलब है 100 से भी कम नंबर है, चाहे वो जनरल में हो, चाहे वो OBC में हो और चाहे वो SC ST में हो, स्पेशली जम्मू जो रीजन है, जम्मू कश्मीर जो रीजन है उसके कैंडिडेट, तो उनके लिए ये यूनिवर्सिटी जो है वो बेनिफिशियल रहेगी। यहाँ पर आपको एडमिशन मिल सकता है। इस वीडियो में हम ये जानेंगे क्या इंपॉर्टेंट डेट्स है, कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं किस कोर्स में और कितना यहाँ पर रिजर्वेशन रहेगा। तो वीडियो को मैं कंटिन्यू करूँ उसके पहले यदि आप लोगों ने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। सबसे पहले भाई मैं बात कर लेता हूँ कि यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं वो क्या है। तो कोर्सेज जो हैं यहाँ पर देखो यूनिवर्सिटी का खुद के भी हैं स्कूल्स, मतलब खुद के डिपार्टमेंट भी हैं, उसके अलावा इससे अफिलिएटेड कॉलेज भी है, उनमें भी एडमिशन CUET PG के स्कोर के बेस पर ही मिलेगा। स्कूल ऑफ साइंस में जो कोर्स अवेलेबल हैं वो है MSc botany, MSc chemistry, geology, mathematics, physics और जूलॉजी। सोशल साइंस में जो कोर्सेज हैं MCom, MA history, humanities and liberal arts में जो कोर्सेज हैं MA English, MA linguistic और जो BEd, integrated BEd MEd का कोर्स भी यहाँ पर अवेलेबल है। एफिलेटेड जो कॉलेजेस हैं GGM science college, उसमें है MA English और MSc geology. उसके अलावा GCW, ये वुमेंस कॉलेज है शायद इस गांधीनगर में, इसमें MSc food science and technology. MAM college में MSc MA mathematics, MA music और गवर्नमेंट कॉलेज में MEd के कोर्सेज हैं। फॉर्म्स जो ये हैं ये स्टार्ट हो चुके हैं ऑलरेडी 30 ऑफ अगस्त से। लास्ट डेट जो है इनको फिल करने की वो है 14 सितंबर, 14 सितंबर लास्ट डेट है। फीस जो होगी वो होगी 250 रुपीज़, 250 रुपये यहाँ पर फीस लगेगी। मेरिट लिस्ट जो डिस्प्ले होगी वो होगी 17 सितंबर को और एडमिशन थ्रू पर्सनल काउंसलिंग, यानी कि अगर स्पॉट काउंसलिंग होती है तो वो 20 तारीख को स्पॉट काउंसलिंग हो जाएगी। कुल मिला के अक्टूबर आने के पहले पहले क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी।
फॉर्म फिल करते टाइम आपको क्या क्या चाहिएगा, आपकी email ID, mobile number, scanned photograph less than 100 KB होना चाहिए, scanned signature, scan document as per item 3, credit और डेबिट कार्ड जो नेट बैंकिंग वो ऑनलाइन फ़ी पेमेंट के लिए। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, date of birth certificate, all marksheets of qualifying examination, all achievement category certificate of qualifying examination, category certificate, domicile certificate, any other document. Online fee जो है वो आपकी 250 रुपीज़ है before the last date. The candidate desirous to consider under the self finance seat, अगर आपको सेल्फ फाइनेंस सीट भी चाहिए तो उसके लिए 350 रुपीज़ आपका जो है पे करना पड़ेगा, और अगर आपको सेल्फ फाइनेंस नहीं चाहिए तो उसके लिए 250 रुपये आपको देना पड़ेगा। Candidate seeking admission under reserved achievement category has to upload self attested copy of domicile certificating along with reserve achievement category certificate issued by competent authority. No under process certificate shall be entitled, यानी कि अंडरटेकिंग नहीं लगेगी। कुल मिला के आपको यदि रिजर्वेशन कैटेगरी में सर्टिफिकेट चाहिए, रिजर्वेशन कैटेगरी में वो चाहिए, एडमिशन चाहिए सॉरी, और आप ये लगाते हैं कि अभी मेरा डॉक्यूमेंट जो है वो बन रहा है, अंडरटेकिंग लगाते हैं, तो वो अलाउ नहीं होगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो लगाना। हालांकि यहाँ पर जो रिजर्वेशन कैटेगरी है वो लागू होगी केवल और केवल जम्मू और कश्मीर के डोमिसाइल्स के लिए। अगर आप जम्मू कश्मीर के बाहर के हैं तो आपका यहाँ पर रिजर्वेशन में एडमिशन नहीं होगा। रिजर्वेशन में एडमिशन केवल आपका तभी हो सकता है यहाँ पर जब आपके पास एनसीसी या एनएसएस सर्टिफिकेट है, यानी कि इन कैटेगरी में एडमिशन ले, एनसीसी, एनएसएस, स्काउट गाइड या फिर स्पोर्ट्स कैटेगरी में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपको, अगर आप आउटसाइड जम्मू और कश्मीर रीजन के हैं तब तो आपको रिजर्वेशन यहाँ पर मिल जाएगा इन कैटेगरीज में। अदरवाइज कास्ट कैटेगरी में सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं, लाइक ओबीसी एडमिशन लेना चाहते हैं, ओबीसी हुआ, एससी एसटी हुआ, तो इसके लिए केवल जो रिजर्वेशन है तो J&K domiciles वालों का होगा। Candidates seeking admission under any achievement category, sports, culture, literature activity, NCC, NSS, Bharat Scout and Guides are required to upload a single PDF file containing all the achievement certificates received during the period of qualifying examination, last 3 years in case of MA, MSc courses and last 2 years in case of MEd and integrated. मतलब 3 साल पुराने ही आपके सर्टिफिकेट लगेंगे, आप कहीं 10 साल पुराने सर्टिफिकेट निकाल के लगा रहे हो वो नहीं होगा। Eligibility, seat matrix and fee structure of the course being appended in the guidelines, वो मैं बता दूंगा आपको क्या नंबर ऑफ सीट्स हैं। उसके बाद यहाँ पर जो नंबर कंसीडर होंगे, general guidelines for evaluation of marks in achievement category, ये यहाँ पर आपको मेंशन है कि अगर आपने स्पोर्ट्स में कोई सर्टिफिकेट लिया है तो उसका कितना नंबर आपको मिलेगा, किस कैटेगरी में कितना नंबर मिलेगा, वो यहाँ पर मेंशन, वो आप देख लेना है।
ये सारे पॉइंट्स वगैरह सब मेंशन है, किस कैटेगरी में आपको कितना मिलेगा, एक्स सर्विसमैन में, एनसीसी में, एनएसएस में, ये सारा वेटेज यहाँ पर बनाया हुआ है। और स्काउट गाइड के हैं तो आपको कितना परसेंट वो यहाँ पर मिलेगा। मेरिट किस तरह से बनेगी? मेरिट सबसे पहले प्योरली CUET PG का आपका स्कोर कार्ड कंसीडर किया जाएगा, स्कोर कंसीडर किया जाएगा, उसके बेस पर मेरिट बनाई जाएगी, जो कि मेरिट रिलीज होगी 17 सितंबर को। To be beneficiary of reservation, to be a beneficiary of reservation the candidate must be a domicile of J&K UT। अगर आपको रिजर्वेशन, कास्ट रिजर्वेशन का आपको बेनिफिट चाहिए तो आप J&K जो यूनियन टेरिटरी है उसके आप डोमिसाइल होने चाहिए। Outside J&K union territory आपको कास्ट जो रिजर्वेशन है उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। अदर देन आउटसाइड और आउटसाइडर्स स्टूडेंट्स जो है उनको रिजर्वेशन केवल और केवल स्पोर्ट्स और कल्चरल और लिटरेचर एक्टिविटीज़ में, NCC और भारत स्काउट गाइड एक्टिविटीज़, इनके अंदर आपको रिजर्वेशन मिल सकता है। ये स्पोर्ट्स हैं जो ये कंसिडर करेंगे, इसके अलावा ये कोई स्पोर्ट्स कंसिडर नहीं करेंगे। एलिजिबिलिटी यहाँ पर दी हुई है, तो सारी एलिजिबिलिटी आप फिल कर रहे होगे, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। जैसे कि फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए, तो यहाँ पर ऐसा कोई नहीं है कि ऑनर्स वाला ही हो, पास कोर्स वाला भी लगा सकता है। परसेंटेज क्राइटेरिया कुछ ऐसा चक्कर है नहीं है। नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पर मेंशन है, फिजिक्स में 35 है यूनिवर्सिटी स्कूल में, जूलॉजी में 35 है, जियोलॉजी में 35 है, मैथमेटिक्स में 35 है, केमिस्ट्री में 35 है, बॉटनी में 35 है। देखो भाई, जो बाहर का कैंडिडेट जाएगा वो जाएगा जनरल में, और वहाँ के जो स्टूडेंट्स रहेंगे अगर वो कैटेगरी से हैं तो उनको कैटेगरी का रिजर्वेशन मिलेगा। तो अगर 35 सीट्स का हिसाब है तो उसके अकॉर्डिंग जो EWS की सीट आएगी वो आएगी लगभग 4.5 सीट, और जो जनरल की सीट आएगी वो आएगी लगभग 13 के आसपास, UR की जो सीट आएगी। अब बाहर वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के बाहर के हैं वो सारे के सारे UR में कंसीडर होंगे। हालांकि इतने हाई मार्क्स वाले बच्चे यहाँ पर फॉर्म्स नहीं लगाएंगे, फिर भी मैं ये कहूँगा जिनके 100 नंबर से कम हैं तो वो यहाँ पर फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जिनके 120 तक हैं नॉर्थ रीजन के स्पेशली, मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई आसाम से उठकर और पढ़ने के लिए आ रहा है जम्मू कश्मीर में, तो वो तो फिर मतलब ही नहीं है, उससे अच्छा प्राइवेट यूनिवर्सिटी। आप नॉर्थ रीजन के हो, आपको एडमिशन नहीं मिला है तो आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। डेट्स जो है वो मैंने आपको बता दी है, और जो स्पेसिफिक डेट्स है तब तक आप फॉर्म फिल कर दें, स्पेशली जम्मू कश्मीर और नॉर्थ इंडिया रीजन के स्टूडेंट। वीडियो को छोड़ने के पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें।